हाय जय हिंद इंडिया, कैसे आप लोग? मैं और मैं हूँ DR NAVNEET KALRA। आज एक जो करंट सिचुएशन है हमारे कंट्री में, जिस वायरस की वजह से लोग बहुत डरे हुए हैं, मैं उसी पे वीडियो बनाने जा रहा हूँ। कुछ आपको टिप्स देने जा रहा हूँ, कैसे पता चलेगा कि आपका पेशेंट सीरियस है, क्या उसको एडमिट होना चाहिए, बस यही टॉपिक है। क्योंकि आज बहुत सारे पेशेंट ऐसे आए जो बहुत ही घबराए हुए थे, पैनिक में थे, पैनिक मोड में थे, था कुछ नहीं, बस भागे जा रहे हैं, भागे जा रहे हैं, क्योंकि कल बंद है, कर, जनता कर्फ्यू है जैसे प्रधानमंत्री जी ने कहा, तो उनको लग रहा है पता नहीं कल दवाई मिले ना मिले, डॉक्टर मिले ना मिले, तो आज ही भाग लो। ऐसा नहीं है। और आज मैं आपको बताऊंगा कि कैसे पता चलेगा कि आपका पेशेंट सीरियस है और उसको एडमिट होना चाहिए, उसको ये टेस्ट कराना चाहिए। देखो, पहले तो वो पेशेंट स्क्रीनिंग, जो पेशेंट बाहर से होकर आए हैं, किसी दूसरे कंट्री से होकर आए हैं और आप उन लोगों के टच में रहे हो जो बाहर से आया और आप उनके टच में रहे, या आप एक ऐसे पेशेंट के टच में रहे हो जिसको कि ये वायरस हुआ है, तो आपको घर पे रहना है कुछ दिनों तक और अपना फीवर सुबह शाम देखते रहें। लोग कह रहे हैं ये हम थर्मो स्कैनिंग दोबारा करा लेंगे। या थर्मो स्कैनिंग कुछ नहीं है, वो एक थर्मामीटर ही है, वो सिर्फ आपका टेम्परेचर देखता है। तो घर में थर्मामीटर खरीद लो और अपना टेम्परेचर सुबह शाम देखो। जिन जो लोग ऐसी जगहों से आए हैं या इनके कॉन्टैक्ट में आए हैं जहाँ पे सस्पिशन है। अब मैं असली बात बताता हूँ कि कैसे पता चलेगा आपका गला ख़राब हुआ, आपको फीवर आया, कैसे पता चलेगा कि आपको ये सीरियस प्रॉब्लम हो सकती है और आपको एडमिट होना चाहिए, हॉस्पिटल जाना चाहिए। देखो, हल्का फुल्का बुखार हुआ, गले में दर्द हुआ, खांसी है, नज़ला जुकाम है, तो घबराने की बात बिल्कुल नहीं है। अनटिल अनलेस कि आपको सांस लेने में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर सबसे बड़ा इंडिकेशन एक ही है पेशेंट के लिए कि आपको सांस लेने में दिक्कत है, बस, ये आपको बहुत वीकनेस हो रही है, आपसे खड़ा भी नहीं हुआ जा रहा है ना। एक नॉर्मल सिम्टम जो होते हैं वायरल में वो, वो आपको नहीं लग रहे, आपको लग रहा है कुछ और ही है, क्योंकि आपसे खड़ा नहीं हुआ जा रहा, आपका इतनी वीकनेस है कि और सांस में आपको दिक्कत हो रही है, तो आपको डॉक्टर को ये बातें बतानी पड़ेंगी और आपको तुरंत डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा। अब मैं बताता हूँ कि अब इसमें कुछ ट्रीटमेंट अपडेट हुआ है कि इसमें क्या ट्रीटमेंट देना चाहिए। हालांकि मैं यहाँ पे नहीं बताना चाहता हूँ क्योंकि ऐसे फ़ोन पे मैं बताऊँगा तो दिक्कत हो जाएगी, कुछ पेशेंट सेल्फ ट्रीटमेंट कर लेंगे। हालांकि गाइडलाइंस आई हैं जहाँ पे ऐसे पेशेंट हैं जहाँ पे आपको डाउट है, आप वहाँ पे टेमीफ्लू नाम की दवाई दे सकते हैं। अब आता हूँ उन पेशेंट्स पे जो patient moderate to severe cases हैं। कैसे पता लगाएगा कि आपका पेशेंट सीरियस है? नंबर वन, जब आपको सांस लेने में दिक्कत हो, और दूसरा जब आप डॉक्टर के पास जाएँ तो डॉक्टर को भी देखना चाहिए और आपको भी रिक्वेस्ट करते हैं कि आपकी ऑक्सीजन जरूर चेक कर ले। एक पल्स ऑक्सीमीटर नाम का एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो आपकी पल्स चेक करता है, ऑक्सीजन चेक करता है। तो वहाँ पे अगर आपकी ऑक्सीजन 94% से कम आ रही है तो आप हाई रिस्क पे हो, नंबर वन। नंबर टू, अगर आपका बीपी 90 बाई सिक्सटी से ऊपर का 90 नीचे का 60 ये बीपी आ रहा है या इससे कम आ रहा है तो आप रिस्क पे हो। अगर आपका रेस्पिरेटरी रेट, सांस का जो हमारा रेट होता है, अगर वो 24 से ऊपर है तो आप रिस्क पे हो। या फिर पेशेंट थोड़ा कंफ्यूज है, वो पूरा कॉन्शियस नहीं है, अलर्टनेस नहीं है, तो भी आप सीरियस हो। तो ये वो पेशेंट हैं जहाँ पे इनको एडमिट करना पड़ेगा और ये वो पेशेंट हैं जहाँ पे टेस्ट भी कराना ज़रूरी है। ये वो पेशेंट हैं जिनको आईसीयू में भी शिफ्ट किया जा सकता है और ये वो पेशेंट हैं जो क्रिटिकल भी हो सकते हैं। और अंडरलाइंग अगर प्रॉब्लम्स हैं, शुगर है, जिनको हार्ट प्रॉब्लम है, किडनी प्रॉब्लम है, उम्र पैंसठ साल से ज़्यादा है, तो उन लोगों को तो बहुत ही ज़्यादा अलर्ट रहना पड़ेगा, ठीक है। और इसको मजाक मत लें, ये एक वायरस है और कुछ दिनों की बात है, अगर थोड़े दिन हम संभल जाएंगे, हफ्ता दस दिन, तो शायद हम निकल जाएंगे इसमें। ये एक ऐसी <laughs> बस थोड़े दिनों की बात है दोस्तों, और डरना भी ज़्यादा नहीं है कि फालतू में बस भागे जा रहे हैं। तो मैंने ये आपको सिम्टम बता दिए कि फीवर के साथ, गला ख़राब होने के साथ अगर सांस लेने में दिक्कत हो रही है तो आप डॉक्टर के पास जाएं, तुरंत जाएं और उसको बताएं। लेकिन जो ऑलरेडी, अब देखो होता क्या है कि जो ऑलरेडी अस्थमेटिक पेशेंट हैं उनको तो सांस में वैसे भी प्रॉब्लम होती है, तो उनको कैसे पता चलेगा जिनको दमे की बीमारी है, है ना। तो अपना ऑक्सीजन लेवल चेक कराते रहें और पल्स ऑक्सीमीटर से ये चेक हो जाती है ऑक्सीजन 94% से नीचे नहीं आनी चाहिए, नॉर्मली 94 टू 98% होती है। तो ये था एक छोटा सा टॉपिक आपको एक आ, सिर्फ अवेयर अवेयर करने के लिए कि कैसे पता चलेगा कि आपका पेशेंट सीरियस है, दैट्स ऑल, या आप सीरियस हो, और किसको एडमिट होना है, किसको ये टेस्ट कराना है। और टेस्ट होता है ये थ्रोट स्वैब कल्चर से होता है और आ, बोल रहे हैं कि 75 लैब्स इंडिया भर में खोल दी गई हैं। तो उम्मीद करता हूँ ये आपको टॉपिक पसंद आएगा, क्योंकि छोटा सा था लेकिन प्रैक्टिकल था कि आप अपने आप कैसे पता लगाएं कि आप पेशेंट आप किस कंडीशन में हो, माइल्ड है, मॉडरेट है, सीवियर है। चलो थैंक यू वेरी मच, और अगर अच्छा लगे तो please subscribe my YouTube channel, और मैं कोशिश करता रहूँगा ऐसे ही छोटे छोटे इंपॉर्टेंट टॉपिक लेकर आपके सामने आता रहूँ। बाय, शुभ रात्रि, शबा खैर।